हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो भाई हम जो है आज से शुरुआत करने वाले एक नए चैप्टर के बारे में, नए यूनिट के बारे में, जो कि बहुत ही बेसिक है और बहुत ही ज़्यादा कहा जा सकता है क्या आपके पर्यावरण से संबंधित और आपके जीवन से संबंधित है। क्या है भाई सर, पर्यावरण से संबंधित तो चैप्टर हमने डिस्कस कर रखा है, अब ये कौन सा पढ़ रहे हैं? तो हम पढ़ने वाले हैं भाई कक्षा दसवीं विज्ञान का आज जबरदस्त चैप्टर, जबरदस्त यूनिट कौन सा, आपके जो इकाई सिक्स है, है ना, जो यूनिट सिक्स है उसके चैप्टर नंबर फर्स्ट है ना, और जो कि सिलेबस में भी दिया है चैप्टर नंबर फर्स्ट, वो क्या है भाई, एक नंबर के जो डिस्कस करने वाले हैं आज। लेकिन चैप्टर का नाम क्या है सर, वो है आपका इवोल्यूशन, जीवों का विकास। जीवों का विकास के बारे में जो चैप्टर है आपका कक्षा दसवीं science, जैसे ही आप पकड़ेंगे, बुक पकड़ेंगे, सबसे पहला जो चैप्टर है जिसमें सबसे पहले दिखेंगे आपको बहुत सारे क्या भाई, बहुत सारा आपको जीव जंतु दिखाई देंगे। तो वही जीव जंतु और उनके विकास कैसा हुआ उसका आज डिस्कशन करेंगे। तो डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं थोड़ा बहुत बताना चाहूंगा कि जीवों का विकास, ये जो वर्ड दिखाई दे रहा है बच्चों आपको, जीवों का विकास मतलब ये है कि ये जो जीव जीव जंतु जानते ही हैं, विकास मतलब क्या, डेवलपमेंट, मतलब जीव जंतु का कैसे डेवलपमेंट हुआ है, है ना। आसान भाषा में बोलूं तो जीव जंतु का कैसे डेवलपमेंट हुआ, कैसे हमारी प्रकृति में जीव जंतु का उत्पा मतलब कहा आया कैसे, और कौन इस चीज को विजुअलाइज किया, कौन इस चीज के बारे में हमें अवगत कराया, कौन इस चीज पर अवलोकन किया। ये वर्ड याद रखना, अवलोकन। डार्विन सर अभी आने वाले कुछ देर बाद, वो जो है अवलोकन जो वर्ड है, है ना, उसको अच्छे से बताएंगे, वो कैसे ऑब्जर्वेशन किए, अवलोकन किए, तब जाके वो बहुत सारा हिस्ट्री बताए और बहुत सारा कि बताया कि कैसे जीव जंतु का डेवलपमेंट हुआ और कैसे जैव विविधता होती है और कैसे वन से लेकर कैसे आपके जो समुद्र एरिया है उसका अवलोकन करके डार्विन सर ने बहुत कुछ बताया आपके चैप्टर में, जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। नया चैप्टर है और उसमें कुछ जो बेसिक्स है उसके बारे में जान जाते हैं और इस चैप्टर में क्या चीज़ है जो हमें जानने योग्य है और जानना चाहिए उस पर भी डिस्कशन करेंगे और कुछ क्वेश्चन देखेंगे भाई। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करने से पहले मैं बता दूं कि हम जैसे जीवों का विकास होता है वैसे ही हम जो क्या है भाई, हम भी क्या है, जीव तो है, जीव तो है सर, लेकिन क्या है, हम भी क्या है भाई, दिखाई दे रहा है आपको क्या, हम भी आदि मानव है ना, ये बोल सकता हूं मैं आदि मानव है। अगर हम आदि मानव है सर तो इंसान कौन है, इंसान है ना, तो ये बोलूं मैं आदि मानव इंसान, फिर इससे पहले कुछ रहा होगा भाई, आप बचपन से सुनने आए हैं, सुनते आए हैं, तू बंदर जैसा दिख रहा है, तू बंदर जैसी दिख रही है, है ना, ये सुनते आए हैं कि नहीं। तो वही जो बंदर, वही तो हमारे क्या है भाई, वही हमारे क्या है, बंदर ही क्या है हमारे, बताओ भाई, पूर्वज है। तो जिस प्रकार कोई इंसान या फिर जिस प्रकार हम इंसान, पूर्वज हमारे क्या था, बंदर थे, हमारा इवोल्यूशन हुआ, हमारा विकास हुआ, तब जाकर हम क्या बन गए भाई, एक इंसान बन गए, है ना, एक ह्यूमन बन गए।
बात समझ में आई? तो इस प्रकार जैसे ये इंसान का डेवलपमेंट हो रहा है वैसे ही जियो का भी डेवलपमेंट हुआ होगा सर, इसके हिस्ट्री भी रहा होगा, तो उसी के चर्चा करेंगे। और जैसे हम इंसान आज डेवलपमेंट दिख रहा है, हम आज मॉडर्न टेक्निक यूज कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, और आपकी जितने भी स्मार्ट चीज़ें यूज कर रहे हैं, उससे पहले क्या करते थे, लोगों के पास कुछ नहीं रहता था, वो क्या करता था, वो जाते थे क्या, वो जाते थे जंगल, वहां से वो क्या करते थे, फल लाते थे, खाते थे, पकाते थे, और मांस, जानवरों के मांस खाते थे, पकाते थे, रहते थे। आदि मानव जो है ऐसी जिंदगी जिया करते थे। ये पहले की बात है, है ना। आज, आज जाके हमारा इवोल्यूशन हुआ, हमारा विकास होता है, हम आज इतने मॉडर्न हुए। वही, वही बात करूं मैं आगे बढ़ूं तो ये सब के बारे में हमें किसने बताया, किसने अवलोकन किया भाई, हमारे जो सर है डार्विन सर, इन्होंने ही हमारे इस चैप्टर में अच्छे से पूरा एनालिसिस करके बहुत जबरदस्त तरीके से बताया है। क्या क्या बताया भाई, उन्होंने बताया है कैसे, हाँ, और कहाँ से कहाँ वो जा रहे थे भाई, वो जो है अफ्रीका से कहाँ जा रहे थे भाई, दक्षिण अफ्रीका से लेकर जो एरिया है वो इंग्लैंड से वो उसमें भ्रमण कर रहे थे, अवलोकन कर रहे थे। और वो क्या था, क्यों था, चलो चलते हैं इस पर चर्चा। वो उन्होंने बताया कि जियो का विकास के बारे में बताया कि बीगल का सफर किए, बीगल जहाज में उन्होंने जब सफर किया तब जाकर डार्विन सर का अनुभव रहा। और उन्होंने कब किया भाई, इंग्लैंड से दक्षिण अमेरिका, सॉरी अफ्रीका बोल दिया था मैं, दक्षिण अमेरिका, है ना, इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका के जो उन्होंने क्या किया, सफर तय, सफर तय किया जब उन्होंने, तब उन्होंने बताया, डार्विन सर ने बताया क्या कि जीवों का विकास कैसे होता है और उनके बारे में क्या क्या रिसर्च थी। उन्होंने बताया कि जीवों का विकास, आवास, खाद्य श्रृंखला एवं व्यवहार इत्यादि की विस्तृत जानकारी। अब देखो विकास डेवलपमेंट कैसे हुआ, ठीक है, खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला के बारे में डिस्कशन करके आ, आ चुका हूं भाई, आप इसके बारे में भी जान गए होंगे, है ना। खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला के बारे में बताया और साथ ही साथ आवास, रहते कहाँ हैं ये लोग, है ना। ऐसा तो नहीं है कि हम जो इंसान है वो जो वन में रहते हैं, जंगलों में पाया जाता है। अगर जंगलों में रहते तो नेटवर्क नहीं आता तो आप वीडियो कैसे देखते हैं भाई, पहला बात। दूसरा, अब हर, अब हम जंगल में नहीं है तो जंगल में कौन है सर, जंगल में कौन रहता है, जीव जंतु। अब वो जीव जंतु कौन है उसके बारे में बताया, एग्जैक्ट लोकेशन बताया, वो तो अभी की बात है। और उससे पहले कहाँ रहते थे, उससे पहले भी अगर रहे होंगे तो किस रूप में रहते होंगे, तो इन सब की जानकारी डार्विन सर ने अपने अवलोकन में बताया। और साथ ही साथ उन्होंने बताया उसके व्यवहार, उसका नेचर कैसे होता है। अभी नेचर के बारे में मैं भी कुछ देर बाद में आने वाला हूं कि कैसे समवृत्ति और कैसे उसकी संरचना और उसके आकार कैसे डेवलपमेंट होता है, इस पर थोड़ी देर बाद चर्चा करने वाला हूं मैं, है ना। तो ये सब की पूरा जानकारी किसने दिया भाई, डार्विन सर ने दिया। अब मैं अपना चैप्टर के बारे में थोड़ा डिस्कशन करना चाहूंगा कि ये जीवों का विकास ये जो है वो क्या चीज बोलता है। वो बोलता है कि जीवों में होने वाली क्रमिक परिवर्तन, क्या क्रमिक परिवर्तन जो धीरे धीरे सीक्वेंस से बढ़ता है, क्रम से बढ़ता है, जो चैन जो सीक्वेंस चलता है, परिवर्तन जो चलता है, उसको मैं बोलूंगा क्या, क्रमिक परिवर्तन को ही जैव विकास या फिर जीवों का विकास कहते हैं। बात समझ में आई बच्चों यहां तक? जीवों का विकास क्या है ये समझ में आया? इसका डेफिनेशन देखो इतना इजी है, जो समझते हैं वही चीज लिखा हुआ है कि डेवलपमेंट होना, जीवों का डेवलपमेंट होना ही जीवों का विकास कहलाता है। ठीक है, यहां तक समझ में आई बात। अब बीगल का सफर, बीगल जहाज में उन्होंने, अब मैं बता दूं, देखो अगर मैं अभी के लोगों के बारे में ना बात करते हुए मैं पुराने लोगों की बात करूं, उन लोग के पास ना तो स्मार्टफोन था, ना तो गैजेट्स था, ना तो ये बोल सकूं इतना मॉडर्न टेक्निक था जिनमें अपना वो समय व्यतीत करे। तो वो क्या करते थे, उनके पास कुछ न कुछ ऐसा ऐसा ऑप्शंस थे जिससे वो अपने आप को बिजी रखते थे। जस्ट लाइक अच्छे अच्छे हैबिट थे उन लोगों के पास। कैसे कि वो कहीं घूमने निकल जाते थे, ऑब्जर्वेशन करते थे, कहीं जाते थे, उन्होंने सब लोगों की राय सुनते थे, अपना राय देते थे। तो वैसे ही डार्विन सर क्या किए, घूमने निकले, कहाँ से कहाँ भाई, इंग्लैंड से दक्षिण अमेरिका। वो घूमने का उद्देश्य क्या था, इंजॉयमेंट नहीं, उनका उद्देश्य था कि वो जो एरिया है उस स्पेसिफिक एरिया में क्या क्या चीज़ें परिवर्तन हो रही है, क्या क्या चीज़ जो है, कैसे जीव विकास कर रहे हैं, कैसे उन लोग का रहन सहन हो रहा है, कैसे क्या चीज़ खाते हैं, क्या चीज़ पीते हैं, और वो कैसे रह लेते हैं, वो कैसे उस इन्वायरमेंट में अपने आप को ऑब्जॉर्व कर पाते हैं, इन सब को वो देखने के लिए वो क्या घूमने निकल गए, भ्रमण करने निकल गए। वो जो है अपना टाइम को यूटिलाइज करने के लिए निकले। और आज देखो हिस्ट्री है, आज उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, है ना। तो वही है, मोटिवेशन अगर लेना है तो इस चीज़ से मोटिवेशन ले सकते हैं, अच्छे चीज़ें में अपना टाइम लगा सकते हैं। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था भाई, तो बीगल के सफर में जब उन डार्विन सर का अनुभव क्या करा भाई, हाँ वो कब कब गए थे भाई, सत्ताईस दिसंबर अठारह सौ इक्कीस से दो अक्टूबर अठारह सौ इक्यासी से दो अक्टूबर 1836 तक उनका क्या था भाई, उनका एज चला, है ना। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब अब ये तो सब चीज पता चल गया सर, जीवों का विकास भी पता चल गया। अब हमें क्या पता चलता है, सबसे पहले कुछ चीज दिखाई दे रहा है आपको, जो बैकग्राउंड में चीज दिखाई दे रहा है वो क्या है भाई, डायनासोर है। डायनासोर के बारे में जानते ही होंगे। डायनासोर जो सबसे पहले प्राचीनता, मतलब अगर बात करूं मैं सबसे पहले हिस्ट्री में अगर बात करूं, कुछ जीव जंतु को बोलोगे अगर किसी बच्चे को तो बोलेगा डायनासोर बोलेंगे, हालांकि देखा कोई नहीं है, उसके सिर्फ सिर्फ हमें क्या दिखती है, उसकी सिर्फ सिर्फ हड्डियां दिखती है जो कि म्यूजियम में रहते हैं, है ना। तो डायनासोर जैसे बड़े बड़े आपके जीव जंतु जो थे वो जो स्टार्टिंग में था, उसके बाद फिर स्तनधारी जीव जंतु का विकास हुआ। स्तनधारी मतलब क्या, जो अपने समान बच्चे पैदा करते हैं, है ना। तो ये सब का विकास हुआ, तो ये सब का पूरा हिस्ट्री था, है ना। तो इस, इस हिस्ट्री को बताया किसने भाई, डार्विन सर ने बताया। उन्होंने उसके नेचर को देखा, उसके नेचर के देखते देखते उन्होंने बताया कि ये जो है इतने जो है इतने साल तक रहेंगे, या फिर इनका जो है अलग स्पेसिफिक क्वालिटी है, ये इस एरिया में रहता है, इसका ये गुण है, ये सब का पूरा जानकारी जो है अगर कोई देने वाला है तो हम बोल सकते हैं इसके बारे में अवलोकन करने वाले हैं, तो डार्विन सर ने इस पर अवलोकन किए। इसके और बहुत सारे साइंटिस्ट लोग थे, लेकिन मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो हमारे जो science सब्जेक्ट में उसमें डार्विन सर के ही पूरा जो योगदान था उनके बारे में चर्चा किया गया है ना। तो मैं बात कर रहा था डायनासोर का। फिर डायनासोर सबसे पहले बोला जाता है कि यही जो है ऐसा था जीव जंतु जो ऐसा जीव था जो बहुत बड़ा विशालकाय शरीर वाला रहता था और आदमखोर टाइप था, है ना। आदमखोर बोले तो मतलब मांस मछली इतना खाता था, या फिर ये बोल सकता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा ही मांसाहारी था, है ना। तो ये सब कुछ बेसिक जानकारी थी इसके बारे में। अब ये जो है ये पढ़ने के बाद हमें क्या क्या देखना है सर, इसके बाद इसमें धीरे धीरे हमारा पता चलेगा इस चैप्टर में और क्या देखना है। इसका इवोल्यूशन तो सब देख ही लिए, उसके बाद पता चलता है कि क्या क्या प्रकार होती है और इसका जो है कुछ कुछ नेचर है, जैसे कि मैं अभी जस्ट आने वाला हूँ क्वेश्चन में, फिर आपको बताऊंगा। फिर ये थोड़ा बहुत बेसिक जानकारी लेते हुए हम क्वेश्चन में चलेंगे, फिर क्वेश्चन में हम देखेंगे क्या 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 क्वेश्चन आया था इस चैप्टर में। तो चलो उसका शुरुआत कर लेते हैं भाई। फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में जब जाएंगे तीन नंबर के क्वेश्चन और चार नंबर क्वेश्चन जब करने वाले रहेंगे तो आपको और इस चैप्टर से संबंधित जानकारी दे देंगे भाई। तो चलो देखते हैं अब एक नंबर क्वेश्चन के बारे में। हाँ, और देखो अब अब आने वाला है, मैं जैसे क्वेश्चन आएगा मैं आपको इससे रिलेटेड कुछ कुछ जानकारी भी देते रहूंगा। जैसे देखिए, पालतू कुत्तों की आधुनिकतम नस्ल किस प्रक्रिया के फलस्वरूप बनी है, जो, जो कि 2022 में और 2018 में पूछा गया था। अब ये जो है क्वेश्चन है, इसके बारे में आप पढ़ भी लिए होंगे, चैप्टर देख के ही आए होंगे, है ना, या फिर अगर नहीं पढ़े होंगे तो मैं बता दूं कि ये जो है पालतू कुत्तों है ना, जो आजकल देखे होंगे लोग गाय चराना बंद कर दिए हैं, है ना, गाय रखना बंद कर दिए, भेड़ बकरी रखना बंद कर दिए, लोग क्या रख रहे हैं, पालतू कुत्ता रख रहे हैं। अब वो पालतू कुत्ता के आधुनिकतम नस्ल किस प्रक्रिया के फलस्वरूप बनी है, अब उसके नस्ल में चेंजेस होती है, नस्ल चेंज करते हैं, उनका जो मूल नेचर है उसको चेंज करने के लिए नस्ल के लिए लोग क्या यूज करते हैं भाई, क्या प्राकृतिक चयन करते हैं, पहले से ही उसका नेचर बदल जाता है क्या, कि ये यौवन चयन है, जवानी में उनके जवानी है, यौवन मतलब जवानी अवस्था में बदलता है क्या, कि कार्य का चयन करते हैं उसके कार्य में बदल जाता है, कि कृत्रिम चयन है, किस रूप में आएगा भाई ये, ये जो नस्ल क्रिया है वो आएगा क्या, कृत्रिम, इंसान द्वारा जो आधुनिकता के कारण चेंज होने वाला चयन क्या कहलाएगा भाई, कृत्रिम चयन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यह हो जाएगा कृत्रिम चयन। ठीक है, अब देखिए और क्वेश्चन ये, हाँ ये जो है कुत्ते व भेड़ के अग्रपात चलने, व्हेल के अग्रपात तैरने और चमगादड़ के अग्रपात उड़ने के लिए ये किसके उदाहरण है। अब ये जो है उदाहरण जो आने वाली है, अगर मैं इसका वो देखूं, देखो समवृत्ति अंग, समजात अंग और अविकसित अंग और उपयुक्त सभी। अब देखते हैं हम क्या, समवृत्ति अंग और समजात अंग। तो ये समवृत्ति अंग क्या है भाई, ये जो क्या है, इसके जो उत्पत्ति और जो इसकी संरचना है वो क्या होता है इसका, वो जो रहता है भिन्न, लेकिन इसके जो कार्य है वो क्या होती है, एक समान होती है। क्या ये जो है, अगर मैं बात करूं तो ये क्या पता चलता है सर, इसके जो संरचना है और उत्पत्ति है, संरचना और उत्पत्ति जो है, उत्पत्ति गलत लिख दिया मैं, समान रहता है, समान रहता है, उत्पत्ति जो है, संरचना और उत्पत्ति ये है इसके असमान रहता है बच्चों, है ना, असमान रहता है, भिन्न रहता है। और, और क्या रहता है सर, इसके जो क्या समान रहता है, उसके कार्य जो है, कार्य जो है, कार्य समान रहता है। अब ये क्या बोल रहे हो सर आप, थोड़ा देर में बताऊंगा मैं। समवृत्ति अंग क्या बोलता है कि संरचना और उत्पत्ति असमान रहता है, इसका मतलब भिन्न भिन्न रहता है। कैसे, अगर मैं इसका एग्जांपल दूं तो ये है कि जो आपके पक्षी है, तितली है, और जो आपके क्या है पक्षी तितली का जो पंख है वो क्या होता है, वो जो है संरचना उत्पत्ति असमान रहेगा। देखना तितली का जो क्या है उसके पंख है वो अलग रहेगा, अलग पक्षी जो है उन लोग का क्या आता है उसका जो संरचना उत्पत्ति जो असमान रहता है, लेकिन कार्य क्या करते हैं भाई, क्या करते हैं भाई, उड़ते हैं ना भाई, उनका कार्य क्या है तो समान रहता है। लेकिन मैं बात करूं किसका, समजात अंग का। समजात मतलब एक ही जाति के जैसे कैसे होता है ये समजात अंग, इसमें क्या होता है संरचना उत्पत्ति इसमें क्या रहेगा, समान रहेगा, सेम जैसे है वैसे ही रहेगा। क्या जैसा मैं अगर बोलूं मेढक का जैसे बात करूं तो मेढक के अग्रपाद, जो मेढक का जो सामने वाला जो पैर का जो थाई जो पोर्शन है, थाई की बात करूं मैं, ऐसे जो रहता है आपका मेढक का, ये ऐसा क्रॉस टाइप में रहता है। और मानव का जो थाई है, मानव का जो लेग है ना, मतलब जो पैर का हिस्सा है वो जो दिखता सेम है लेकिन कार्य अलग अलग रहता है, है ना। तो मेढक और मानव का जो अगर मैं बात करूं पैरों का अग्रपाद मेढक का, अब मानव का पैर का बात करूं तो क्या होता है, ये दिखता सेम है, समान है, लेकिन कार्य जो क्या हो जाएगा भाई, कार्य जो अलग अलग हो जाएगा। तो ये कार्य अलग हो जाना क्या कहलाता है, समजात अंग। और कार्य जो सेम रहता है और दिखने में अलग दिखता है वो क्या कहलाता है, समवृत्ति अंग कहलाता है। ठीक है, इस पर और थोड़ा जैसे तीन नंबर चार नंबर क्वेश्चन में जाऊंगा तो और अच्छे से डिस्कस करूंगा। तो इससे क्या पता चला सर, आप बताओ, भेड़ के अग्रपद चलने का, वेल का अग्रपद तैरने के और चमगादड़ के अग्रपद उड़ने के लिए है, ये किसके उदाहरण है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, बताओ भाई। इसका उदाहरण देखो क्या क्या है भाई, भेड़, वेल, चमगादड़ और क्या भाई इसके उड़ने के कारण क्या होता है ये बताओ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा भाई देखो भाई समजात अंग। ये किसका उदाहरण हो जाएगा, समजात अंग। मतलब समजात अंग का बोलेगा मतलब क्या, कार्य जो है क्या है इसका, कार्य जो है, बोलिए बोलिए, अब मैं तो बता ही दिया हूं। इसका समजात अंग का बोलने का मतलब ये है सर कि ये जो कार्य जो क्या कर रहा है, कार्य जो है इसका अलग अलग है और दिख क्या रहा है, से, सेम दिख रहा है। ठीक है, तो मैं बात कर दिया समजात अंग, ये समझ में आया। आगे बढ़े, अब आगे देखते हैं हम निम्नलिखित में से कौन सी समवृत्ति संरचना है। अब बताओ भाई समवृत्ति संरचना है। अब समवृत्ति में बात किया था अभी, क्या किसकी पंख के बारे में बात किया था, तो आंसर क्या आ जाएगा भाई, बताने की जरूरत है क्या? इसका आंसर हो जाएगा क्या, चमगादड़ के पंख और तितली के पंख, जो कि कब पूछा गया था, 2019 के सेट सी में पूछा गया था। ठीक है, बात समझ में आई बच्चों यहाँ तक। अब अब देखो और क्या है, डार्विन का सिद्धांत आधारित है। अब डार्विन का सिद्धांत आधारित किस पर है ये तो बताने की जरूरत नहीं है, मैं तो लेक्चर की स्टार्टिंग में आपको अच्छे से बताया कि अवलोकन, अवलोकन मतलब ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन क्या किसने किया, ये सब तो बताया हूं भाई। देखो ऑप्शन देखो, अपनी यात्रा के दौरान दिए गए अवलोकनों से कोशिका सिद्धांत, अब कोशिका के सिद्धांत कहाँ लाएंगे भाई, वो मेंडल, मेंडल के मेढक बोल रहा हूं, देखो वंशागति के नियम से इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं तो ऑप्शन है ही नहीं, क्योंकि इनमें से एक है ऐसा जो ऑप्शन दिख रहा है सही, क्या है भाई, अपनी यात्रा के दौरान दिए गए अवलोकनों से। और इसका आंसर क्या है, चमगादड़ के पंख और तितली के पंख। कब पूछा गया था, 2019 में पूछा गया था सर, ये 19 और 20 में भी रिपीट हुआ है, इस बार भी आ सकता है, तो घबराने का नहीं, अवलोकन जो किया है डार्विन सर ने वही आपका आंसर है भाई। ठीक है, यहां तक बात समझ में आगे बढ़े।
अब हम देखते हैं एक और क्वेश्चन आया था, इजी क्वेश्चन, प्रकृति के वर्णवाद के सिद्धांत किसने दिया था भाई? बताओ भाई किसने दिया था प्रकृति के वर्णवाद का सिद्धांत? डार्विन सर ने, लैमार्क सर ने, विजमैन सर ने, डिब्रज ने। बताओ भाई इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? डार्विन सर ने। डार्विन सर ने ही इसका क्या दिया था भाई? वर्णवाद का सिद्धांत दिया था। अब कुटुमसर गुफा आवास स्थल है भाई, कहाँ कहाँ का आवास स्थल है? किसका? मगरमच्छ का है क्या, कि डॉल्फिन मछली का है, कि उपयुक्त तो सभी? क्या आएगा भाई इसका आंसर आ जाएगा क्या? इसका आंसर आ जाएगा, कहाँ गया आंसर? हाँ ये आपका आ गया कानी मछली, कहाँ गया जी? ये आ गया आपका आंसर कानी मछली। ये जो है किसका आंसर भाई? कुटुमसर गुफा का आवास स्थल जो है वो क्या आएगा? कानी मछली का ही आवास स्थल है, ठीक है। तो ये जो बेसिक क्वेश्चन थे, एक नंबर क्वेश्चन ज्यादा नहीं पूछा गया था, यही जो क्वेश्चन आता है वही रिपीट हो सकता है और आया भी है। और इससे जो नेक्स्ट जो चैप्टर है, जो कि एक यूनिट में दो चैप्टर है भाई, उस वाले चैप्टर से भी एक अंक आने का प्रोबेबिलिटी रहता है भाई। तो जितना आया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था वो डिस्कस कर लिया मैंने। अब जो हम चर्चा करेंगे तीन नंबर और चार नंबर के जो क्वेश्चन है उस पर चर्चा करेंगे और काफ़ी हद तक इस चैप्टर को जो बचे हुए पोर्शन है उसको अच्छे से देखेंगे और जो इंपॉर्टेंट चीज़ था उसको अभी तो मैं रिकैप के रूप में बताया था कुछ कुछ चीज़ों को, उसको मैं अच्छे से बताऊंगा जब हम तीन नंबर और चार नंबर क्वेश्चन में चलेंगे। तो इसके लिए मैं बताना चाहूँगा कि हमारा जो एग्जाम सीरीज मिशन चल रहा है उसमें बिल्कुल आप पार्टिसिपेट करिए, बिल्कुल आप अपने दोस्तों के शेयर करिए और बिल्कुल मज़े से, है ना, एकदम एग्जाम को फियर के रूप में ना लेकर के एक चैलेंज के रूप में और एक अपॉर्चुनिटी के रूप में चलिए और बिल्कुल सक्सेस पाइए और इसके लिए मेहनत करते रहिए भाई। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। तीन नंबर चार नंबर क्वेश्चन पर डिस्कशन भी करना है, तो चलो आज के लिए इतना करते हैं, धन्यवाद।